मेरा प्यारा देश, मेरा गौरव, मेरा अभिमान, जिस पर देश का हर इंसान कुर्बान है। सभी देशवासियों को News World India की तरफ से गणतंत्र दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। हम सभी जानते हैं कि देश 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को आजाद हुआ था और इसी वजह से हम हर साल 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। लेकिन स्वतंत्रता दिवस को लेकर इतिहास के पन्नों में एक बड़ा तथ्य छिपा हुआ है। दरअसल देश आजाद होने से पहले करीब 17 सालों तक 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता था। इसकी अपनी एक लंबी कहानी है। ये बात सन उन्नीस सौ उनतीस की है। इस साल 31 दिसंबर को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर लाहौर अधिवेशन में हिस्सा लिया था और सबसे पहले तिरंगा फहराया था और इसी दौरान उन्होंने सबसे पहले स्वतंत्रता के लिए 26 जनवरी की तारीख का ऐलान कर दिया था। सन अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई, जिसके बाद 26 जनवरी सन 1930 को संपूर्ण स्वराज की मांग उठी। इस मांग के साथ ही हर साल प्रतीकात्मक तौर पर 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की गई। यह सिलसिला तब तक चलता रहा जब तक देश को आजादी नहीं मिली। हालांकि जब देश आजाद हुआ तो वो तारीख थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। लेकिन स्वतंत्रता सेनानियों ने आजादी के बाद 26 जनवरी की तारीख की अहमियत को बरकरार रखने का प्रयास किया। आगे चलकर सन 1950 में जब हमारा संविधान लागू हुआ, तब 26 जनवरी तारीख को इसके लिए खास दिन मुकर्रर किया गया। हमारा संविधान जिस दिन लागू हुआ उस दिन को गणतंत्र दिवस घोषित किया गया। देश तभी से हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाता आ रहा है।